आज हम सीखेंगे बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हम बहुपद को एक एकपदी से विभाजित करना सीखेंगे। मान लीजिए हमें इस बहुपद को एक एकपदी 4x के वर्ग से भाग देना है। इसके लिए पहले हम इसे अंश बटे हर के रूप में दर्शाएंगे। अब हम अंश के प्रत्येक पद का गुणनखंडन यानी फैक्टराइजेशन करेंगे। यहाँ 20x का वर्ग y का वर्ग का गुणनखंडन इस प्रकार, 12x का वर्ग y का गुणनखंडन इस प्रकार और x के घन का गुणनखंडन इस प्रकार किया जा सकता है। इसी तरह हम हर का भी गुणनखंडन करेंगे। यहाँ 4x के वर्ग को इस प्रकार लिखा जा सकता है। अब हमें अंश के प्रत्येक पद में से हर के बराबर मान वाली संख्या को उभयनिष्ठ लेना होगा ताकि हम निरस्तीकरण की विधि से उसे हर के साथ काट सके। इस तरह से यहाँ हम अंश के प्रत्येक पद से दो गुणा दो गुणा x गुणा x उभयनिष्ठ लेंगे। इससे पहले पद में पांच गुणा y गुणा y तथा दूसरे पद में तीन y शेष रहेगा। क्या आप बता सकते हैं कि तीसरे पद से दो गुणा दो गुणा x गुणा x कैसे उभयनिष्ठ लिया जा सकता है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हम तीसरे पद को व्यवस्थित करके इस प्रकार लिख सकते हैं, जहां दो गुणा दो गुणा एक बटे दो गुणा दो यानी चार गुणा एक बटे चार का मान एक है। इस तरह से यहाँ इस व्यंजक के मान में कोई बदलाव नहीं हो रहा। अब हम तीसरे पद से दो गुणा दो गुणा x गुणा x उभयनिष्ठ ले सकते हैं। उभयनिष्ठ लेने पर तीसरे पद में एक बटे चार एक्स शेष रहेगा। अब हम अंश और हर के उभयनिष्ठ गुणनखंडों दो गुणा दो गुणा x गुणा x को काट सकते हैं। इससे हमें विभाजन का परिणाम प्राप्त होगा पांच वाई का वर्ग धन तीन वाई धन एक बटे चार एक्स। चलिए इसे ही एक और दिलचस्प विधि से हल करें। हम इस विभाजन का परिणाम ज्ञात करने के लिए बहुपद के प्रत्येक पद को एक पदी से भाग दे सकते हैं और फिर निरस्तीकरण की विधि से यानी काटकर प्रत्येक पद का भागफल अलग-अलग प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यहाँ हम इसे इस प्रकार लिखेंगे, 20x के वर्ग y के वर्ग विभाजित 4x के वर्ग में 20 को 4 से भाग देकर परिणाम आता है 5। इसी तरह अंश और हर दोनों में x के वर्ग को काट सकते हैं। इस तरह पहले पद में हमें 5y का वर्ग प्राप्त होगा। अब क्या आप बता सकते हैं हमें दूसरे और तीसरे पद से क्या प्राप्त होगा? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही। दूसरे पद में बारह को चार से विभाजित कर परिणाम आता है तीन तथा अंश और हर दोनों के x के वर्ग को हम काट सकते हैं, यानी कि दूसरे पद का परिणाम आएगा तीन वाई। इसी तरह तीसरे पद का परिणाम आएगा एक बटे चार एक्स। इस तरह से हमें परिणाम प्राप्त होगा पांच वाई का वर्ग धन तीन वाई धन एक बटे चार एक्स। अब आप स्वयं ज्ञात कीजिए कि कोष्ठक में m की घात चार धन चार ए एम का वर्ग ऋण सोलह एम का घन विभाजित दो एम का परिणाम क्या होगा। अब आप किसी भी बहुपद को एक पदी से अवश्य विभाजित कर पाएंगे। तो आज हमने सीखा बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हमने बहुपद को एक एक पदी से विभाजित करना सीखा। अगले वीडियो में हम बहुपद को एक अन्य बहुपद से विभाजित करना सीखेंगे।